असलाम लेकुम डिया स्टूरेंट आज हम Reader Theater in early childhood setting में जो most important element देखने जा रहे हैं वो है practice और उसका तालुक performance के साथ एक बहुत important saying आपके सामने होगी और आपको आती होगी कि practice makes the things perfect definitely आप जितनी practice करते हैं उतनी आपकी fluency develop होती है उतनी आपके understanding बहुतर होती है उतनी आपकी अंदर जो आपकी जो memory है वो आपकी जो actions है उसको बहुत अराम से engage कर सकती है so practice और जो repeat करवाना है बच्चों को वो उनके लिए बड़ा फायत मंद है कि जब आप reader theater कर रहे होते हैं जब वो अपनी performance करने जाते हैं तो perfectly perform कर लेते हैं minimum errors और mistakes के साथ तो एक successful reader theater के लिए जरूरी है कि जब आप बच्चों को practice करवा रहे हो वो उस practice का structured time हो उसके अंदर बच्चे properly focus कर रहे हो और आपकी जो भी preparation है उस time के अंदर जो आप बच्चों को करवाने जा रहे हैं बड़ी specific होनी चाहिए एक उस पे बच्चों का attention focus होना चाहिए आप का attention focus होना चाहिए और उसके लिए आपके पास एक सही time का होना बहुत ही जरूरी है तो हमें बच्चों को सबसे important जीज़ यह है कि इतना time जरूर देना है जिसमें वो enough practice कर लें और वो confident feel करें कि वो reader theater में सामने आके perform करने के लिए तयार है most of the time बच्चे बड़े confident होते हैं लेकिन जैसे ही theater सामने आता है वो डर जाते हैं यह एक अलग चीज़ है लेकिन अगर वो practice के दोरान fluent है confident है और जबदस तरीके से flow में बगएर किसी break और minimum error के perform कर रहे हैं तो इसका मतलब है they are kinda ready so wait for them कि वो कब ready होते हैं so reader theater में बच्चेों ने कब perform करना है यह उनको decide करने जब उनको लगे कि yes I am ready let them give a chance at that time कि वो तब आए और तब अपनी performance के लिए त्यार रहे है teacher को करना किया चाहिए कि उन्हें अपना जो daily schedule है उसके अंदर से practice के लिए definitely rehearsal के लिए time निकालना पड़ता है और यह reader theater जब होने वाला है उससे कम असकम एक हफता पहले या 10 दिन पहले जरूर यह practice जो है आप शुरू करा दें कई जगा तो महीनों पहले practice शुरू हो जाती है ताके बच्चे properly perform करते रहें definitely school का schedule ऐसा होता है कई दफ़ा में daily rehearsal किया time मिलता है कई दफ़ा में नहीं मिलता जो बच्चे बड़े होते हैं वो ज्यादा individually काम कर सकते हैं practice कर सकते हैं अपने घर में rehearsal कर सकते हैं या चोटे small groups के अंदर भी उनकी rehearsal और practice definitely हो सकती है चोटे बच्चे जो के emergent readers होते हैं उनको definitely ज्यादा guidance की जरूरत होती है अब practice की जो duration है वो definitely change हो सकती है जब शुरू के दिन हो सकते हैं तो हो सकता है practice का time थोड़ा कम हो बीच के दिनों में ज्यादा हो जाए end के दिनों में और ज्यादा हो जाए या अगर practice बहुत अच्छी हो रही है तो time कम या ज्यादा definitely change कर सकता है टीचर देखते हुए कि बच्चों की किस किसम की performance है और बच्चे मजीद कितना और time चाहते हैं कि सो टीचर को इंतजार करना चाहिए कि बच्चे एक दिफा confident हो जाए उनकी practice अच्छी हो जाए और वो competent हो जाए ताकि वो अच्छी किसम की performance दे सके और इंटर्पोटेशन जो है practice का वो एक बहुत ही beneficial पार्ट है especially जह हम pre-school और kindergarteners के साथ चल रहे होते हैं और इंटर्पोटेशन के अंदर बच्चे express करते हैं ना सिर्फ चहरे से के expression से हातों के gesture से body language से और especially वो बहुत ही अराम से और confidence से उन कहानियों पर नजमों पर और rhymes के उपर perform कर लेते हैं जो कि वो जानते हैं जो उन्हें already आती हैं या जो उनकी favorite songs है उसके उपर वो अपनी creative movements है music के साथ दिखा सकते हैं dramatic play के अंदर हम बच्चों को chance देते हैं बच्चे बातशीत करते हैं आपस में collaborate करते हैं आपस में decision making लेते हैं एक दूसरे को guide करते हैं तो यह जो social networking है यह बहुत ही एक phenomenal factor है हमारा readers theater का क्या क्या बच्चे कर सकते हैं points पड़ सकते है songs perform कर सकते हैं chants कर सकते है rhymes पड़ सकते हैं या different verbal games के थुरू हम बच्चों को prepare करवा सकते हैं उनको practice करवा सकते हैं ताकि बच्चे अपनी oral presentation के लिए perfectly prepare हो जाए